हो कि मेरा इस प्रोग्राम में आने से पहले मेरा कुछ भी प्लानिंग नहीं था। जस्ट एक दिन पहले मैंने प्लानिंग किया कि मुझे इस प्रोग्राम में जाना है और इस प्रोग्राम के बारे में मैं जब रास्ते में थी तब मैंने देखा कि एग्जैक्टली इस प्रोग्राम में होने क्या वाला है। मैंने सिर्फ एक फ़ोन के ऊपर ट्रस्ट रखा कि नहीं, मुझे जो चाहिए शायद वो यहाँ पे मिल जाएगा। और जैसे ही मैं यहाँ पे आई तो मुझे लगा फर्स्ट डे को पता नहीं मुझे जो चाहिए वो मिल जाएगा या नहीं मिलेगा, पर जैसे ही शाम तक जैसा मैंने देखा तो मुझे ऐसा लगा कि 8 दिन का तो पता नहीं, पर मुझे एक दिन में ही सब कुछ मिल गया है, ऐसा मुझे लग रहा था। यहाँ पे आने के बाद जो ट्रेनिंग लिया है, बाकी सब जगह पे हम देखते हैं कि कुछ बुक वगैरह पढ़ते हैं कि इसमें से हम क्या लेते हैं, ऐसे बुकिश नॉलेज लेते हैं, बट यहाँ पे हमने सब कुछ प्रैक्टिकल किया है। मुझे बहुत सारे चीज़ों का फोबिया था, तो ये सब करने से, ये सब प्रैक्टिकल करने से सारा का सारा फोबिया निकल गया। अगर आप में भी, हर किसी में एक ना एक टैलेंट होता है और वो टैलेंट को हम किस तरह से बाहर निकालें, ये हमारे सर जो है वो इस प्रोग्राम में आपको बताते हैं।
Sayali जी, आप मुझे बताइए कि आपने एक Train The Trainer का प्रोग्राम के लिए आपने डिसाइड किया और आपने एक दिन पहले ही डिसाइड किया कि मुझे Train The Trainer का प्रोग्राम आना है। बहुत अच्छा खासा एक अमाउंट था और 8 दिन का टाइम था, तो जो आपने अपने लिए इन्वेस्टमेंट किया वो वर्थ लगता है, क्या लगता है आपको?
सर मुझे ऐसा लगता है मैं 2 साल से इसके लिए ट्राई कर रही हूँ कि मुझे कहाँ पे motivational speaker का कुछ सेमिनार मिल जाए, कुछ वर्कशॉप मिल जाए। बट मैं जिनसे भी बात करती थी वो हाँ ठीक है आपको मिल जाएगा, आपको ये सिखा देंगे, वो सिखा देंगे। और मोस्ट ऑफ the time उसमें पब्लिक स्पीकिंग का रहता था कि आपको एक पब्लिक स्पीकिंग दिया जाएगा। बट मुझे पब्लिक स्पीकिंग नहीं चाहिए क्योंकि मुझे एक स्टेज का एक फियर नहीं है। मैं मतलब कितने भी लोग रहने दो, मैं उनके सामने बात कर सकती हूँ, पर ये मुझे कहीं पर भी नहीं मिला। और जैसे ही मेरी आपके टीम से बात हुई थी तो उन्होंने मुझे बोला कि आपका जो भी सपना है वो यहाँ पे 100% नहीं 1000% आपको मिल जाएगा।
Right right,
तो मैंने कुछ भी पूछा नहीं कि 1000% में आप क्या देने वाले हो, मैंने एक भी रीज़न नहीं पूछा, सीधा मैंने यहाँ पे एडमिशन करवा लिया, रजिस्ट्रेशन।
okay, right, तो आपको ये वर्थ लगता है?
हाँ,
ओके ओके, मुझे बताइए कि आपने अगर इसको स्किप कर दिया होता, 6 महीने या 1 साल के बाद किया होता, तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
जहाँ पे मैं रहती ना, मतलब जो लाइफ में मैं रहती फिर से वहीं पे अटक जाती मैं किधर तो भी।
Okay
और मुझे ये नहीं करना था क्योंकि मुझे मेरे मंजिल के पास जल्दी से जल्दी पहुंचना है और उसके लिए मेन सबसे ज़्यादा मुझे आपका सपोर्ट बहुत अच्छा मिल रहा है सर।
okay, fantastic. Actually 8 दिन का प्रोग्राम है, ऑलरेडी 5 दिन हो चुका है और भी 3 दिन बाकी है और कई सारी चीज़ें मिलेगा। मगर मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने एक सक्सेसफुल ट्रेनर बनने के लिए जो जो टूल्स एंड टेक्निक ज़रूरत है वो आपको यहाँ पे मिल रहा है?
हाँ, जो मतलब ज़रूरत से मैंने सोचा था कि चलो एक अभी जो जैसे कि मैंने आपको बोला एक सेमिनार के ज़रिए हमें इतना मिलना चाहिए, तो मेरे भी माइंड में उतना ही था कि नहीं इतना ही हमें मिलने वाला है। मैंने वो आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग नहीं रखा था बिल्कुल भी।
ओके ओके
यहाँ पे आने के बाद मतलब जो डेली हम सीख रहे हैं ऐसा हो रहा है कि अरे बाप रे ये कितना आ रहा है, कितना आ रहा है।
ओके ओके, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको मिल रहा है।
हाँ, कुछ ज़्यादा ही हो रहा है।
ओके, आप मुझे बताइए कि पैसा इनकम करने के अलावा और काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल रहा है, ऐसा आपको लग रहा है?
हाँ, एक्चुअली मैं मतलब मैं यहाँ पे एक ही चीज़ सीखने को आई थी सर, अगर मैं जो रियल फैक्ट है वो बोलूँ तो, कि मुझे स्पीकर बनना है तो उसके लिए मुझे क्या पाथ सिलेक्ट करना चाहिए। मैं स्पेशली यहाँ पे इसके लिए ही आई थी, बट यहाँ पे आने के बाद मतलब मेरी तो खुद की पूरी लाइफ ही चेंज हो गई है। मैं क्या पाना चाहती थी और इतना सब कुछ मिल रहा है, तो अभी मतलब मैं टोटली फियरलेस हो गई हूँ। ना किसी चीज़ का फोबिया है, ना आग का है, ना किसी चीज़ का है, चाहे आप रॉड दे दो या फिर कुछ भी दे दो।
ओके, चलो, आप लोगों को क्या सजेस्ट करना चाहेंगे जो अभी एक वीडियो को देख रहे हैं, आप लोगों को क्या सजेस्ट करना चाहेंगे इस प्रोग्राम के बारे में?
सर हम मतलब मैं बताना चाहती हूँ कि अगर आपको कुछ पाना होगा तो आप सिर्फ देखिए मत कि मुझे ये मिल रहा है या फिर इतने पैसे में हमें यही मिल रहा है, या फिर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कम से कम पैसे में, चलो 10,000 है, 10 से और थोड़ा कम होगा क्या, 5 तक होगा क्या, तो 5 में हमें वो मिलना चाहिए, ऐसा सब थिंकिंग रखते हैं। बट जितना आपका सोच ज़्यादा होगा उतना आपको अमाउंट तो पे करना ही पड़ेगा, तभी आपको कुछ मिलेगा उधर से।
राइट। अगर करोड़ों रुपए कमाना है तो लाखों रुपए तो <laughs> Okay, thank you very much.
एग्जैक्टली, लाखों तो आपको इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा।
Okay.
Okay sir, thank you.